हेलो एवरीवन, तो फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल NEWTON9.8 में। और इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि किसी भी बॉडी पे न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन कैसे अप्लाई करें। तो आइए हम लोग फटाफट शुरू करते हैं। यहाँ पर आपका स्टेप्स लिखा गया है कि steps to apply Newton's law of motion. तो फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि फर्स्ट स्टेप में आपको बॉडी को आइसोलेट करना है। आइसोलेट करने का मतलब हम लोग उसको सराउंडिंग, सराउंडिंग जो बॉडीज़ हैं उससे अलग देखेंगे, उससे अलग कर कर उसको देखा जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट में क्या करना है कि isolate the body at which Newton's law has to be applied, मतलब उस बॉडी को सिंगल अकेला देखना है अब हम लोग को। सेकेंड पार्ट में है आपका, सेकेंड स्टेप में आपको करना है कि show the forces acting on the body. ठीक है, सेकेंड पार्ट में देखना है हम लोग को show the forces acting on the body. तो एक बात मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि अगर आप स्टेप वन एंड टू को कंबाइन कीजिएगा इस दोनों को, तो इस दोनों को हम लोग बोलते हैं Free Body Diagram draw करना। मतलब आपने ब्रिक बॉडी को फ्री किया और उस पर लगने वाले फोर्सेस को दिखाया। So this combinedly step one and two is known as a free body diagram. अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किसी ही बॉडी का Free Body Diagram draw करने के लिए, तो आपको क्या करना है कि बॉडी को आइसोलेट करना है, फिर उस पर फिर लगने वाले फोर्सेस को दिखाना है। फिर नेक्स्ट में है आपका resolve the forces in mutually perpendicular direction. इसको हम लोग प्रैक्टिस करेंगे कैसे ये किया जाता है, वो हर चीज़ का रूल है आपका। Now apply F net is equal to M A, और you can say fourth में आपको अप्लाई करना है Newton second law of motion. तो आइए हम लोग अब शुरू करते हैं। तो इसको शुरू करने से पहले, हालांकि हम लोग अभी सीखने वाले हैं Free Body Diagram draw करना, लेकिन इसको शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें पॉइंट्स, इस जो भी पॉइंट्स यहाँ पर लिखे गए हैं उसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, उसको आपको ध्यान रखना है। तो चलिए उसको मैं एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। ये एग्जाम्पल जो मैं दे रहा हूँ आपका, वो आपको बुक एच सी वर्मा में भी एक्सप्लेन किया गया है, वहाँ भी आप जाकर वहाँ पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है कि क्या मतलब है show the forces acting on the body का। मैं अभी जो एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आपने जो बोला है कि show the forces acting on the body, तो देखिए इसकी, इस बात की अहमियत कितनी ज़्यादा है, इसका इम्पोर्टेंस कितना ज़्यादा है, वो हम लोग अभी देखने वाले हैं। तो ऑन the body का मतलब क्या है, तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप इमेजिन कीजिए कि दो आदमी है, ठीक है, दो आदमी है फ्री स्पेस में है, ये आपको याद रखना है फ्री स्पेस, ताकि मैं इसको इस पर कॉन्सेंट्रेट कर सकूं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाइएगा, कुछ ज़्यादा एडवांस साइंस लगाना शुरू कर दीजिएगा। तो दो आदमी है, मान लिया जाए कि ये हो गया खल्ली और ये हो गया बल्ली आपका, ठीक है।
तो के एंड बी, तो मान लिया जाए कि इस खल्ली ने इसको इस डायरेक्शन में पुश किया, इसको जो सेकेंड आदमी है बल्ली उसको किस तरफ पुश किया, अप, अपने से दूर की तरफ पुश किया। तो according to Newton third law, according to Newton third law हम लोग ये बोल सकते हैं कि ये अगर खल्ली ने इसको इस डायरेक्शन में कुछ एफ फोर्स से पुश किया तो every action has an equal but opposite reaction. तो ये बात श्योर है कि जैसे ही इसको इस डायरेक्शन में पुश किया होगा उसी मोमेंट पे इसको एक फोर्स ऑपोजिट में मिल गया होगा और सेम मैग्नीट्यूड का, और क्या मिल गया होगा, सेम मैग्नीट्यूड का। बात को मेरी बात को ध्यान से सुनते रहिएगा, इसका मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो मैं अगर इसको बोलूँ कि चलिए हम लोग अगर खल्ली के बारे में सोचा जाए, खल्ली का एफ बी ड्रॉ किया जाए, सोचा जाए, तो ये आपका खल्ली हो गया, ठीक है। और मैंने क्या बोला कि इस खल्ली ने बल्ली को पुश किया एफ फोर से, एफ फोर से, लेकिन according to Newton third law of motion खल्ली को एक रिवर्स फोर्स मिल जाएगा एफ फोर्स के बराबर ही, एफ फोर्स क्या मिल जाएगा, बराबर ही मिल जाएगा। तो every according to the law every action has an equal and opposite reaction, Newton third law according. तो अगर इसको बराबर फोर्स मिल गया तो मान लीजिए कि इसने टेन NEWTON लगाया और टेन NEWTON इसको रिवर्स में मिल गया, तो आपको पता है ये कि फाइनली इसको उतना ही अगर फोर्स बैक में मिल गया तो नेट फोर्स तो आपका जीरो हो गया, नेट फोर्स तो आपका जीरो हो गया। आप खली के बारे में ऐसे सोच रहे हैं, फिर आपको अगर बल्ली के बारे में सोचना है तो एक मिनट मैं उसको दोनों को एक साथ दिखा देता हूँ कि इसको खल्ली को यहाँ रखिए अभी आप, और दिस इज बल्ली। तो हम लोग बल्ली को ही बोलेंगे कि क्या हुआ कि खल्ली ने बल्ली पे लगाया एफ फोर्स, ठीक है, लेकिन हम लोग को पता है कि every action has an equal but opposite reaction, तो ये जरूरी नहीं है कि बल्ली को लगाना पड़े, बल्ली ऑटोमेटिकली मतलब कि बल्ली ऑटोमेटिकली एक एफ फोर्स इसको रिवर्स में लगा ही देगा, जो कि यहाँ पर आप दिखा रहे हैं। एक बार फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ क्यों ऐसे मैं लगा रहा हूँ कि आप इमेजिन कि आप दीवार को पुश करें, तो आप दीवार को पुश करें तो रिवर्स में दीवार भी आपको क्या करेगा, आपको पुश करेगा। तो सेम चीज़ हो रहा है कि इसने खली ने बल्ली को पुश किया, लेकिन बल्ली ने भी खली को क्या कर दिया, पुश कर दिया। तो अगर मैं किसी एक के मोशन के बारे में सोचूं, मान लिया कि हम मैं सोच रहा हूँ अभी बल्ली के मोशन के बारे में, तो इसको अगर टेन NEWTON से पुश किया गया लेकिन रिवर्स में इसने टेन NEWTON अप्लाई कर दिया, रिवर्स में इसने क्या कर दिया, टेन NEWTON अप्लाई कर दिया, तो फाइनली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि it should not move, it should not move. लेकिन क्या ऐसा होता है रियल लाइफ में? नहीं, ऐसा नहीं होता है। अगर आप इसको इमेजिन कीजिएगा, आप फ्री स्पेस में हैं, फ्री स्पेस में इसलिए ले रहा हूँ ताकि आपको किसी और फोर्स के बारे में नहीं सोचना पड़े। तो आप इमेजिन कीजिए कि आप फ्री स्पेस में हैं और इसको आपने पुश किया, इसको आपने क्या किया, पुश किया, तो ऑटोमेटिकली आगे चला जाता है। लेकिन अगर मैं अभी सोचूं, अभी जो, जो भी डायग्राम आपको दिखाया गया है कि आपने इसको टेन NEWTON से पुश किया, लेकिन रिवर्स में आपको एक ऑपोजिट फोर्स ये आप पे लगा दिया, रिवर्स में एक आपको एक ऑपोजिट फोर्स लगा दिया, तो अगर आप पे ये अपोजिट फोर्स लगा दिया तो आपका तो फोर्स कैंसिल कर दिया इसने, रिएक्शन फोर्स देकर आपका फोर्स क्या कर दिया इसने, कैंसिल कर दिया, तो नेट फोर्स आपका क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है। अगर आपका नेट फोर्स जीरो हो गया तो it should not move. तो रीज़न पूछा जाता है कि आखिर ये मूव क्यों करता है, हम या हम लोग ऐसा बोले कि हम लोग इसमें कहाँ पर गलती कर रहे हैं। तो आप इस रीजन को वीडियो को रोक कर सोचिए, स्किप कर कर सोचिए, लेकिन आपको खुद से सोचना है। जब तक आप खुद से नहीं सोचिएगा तो आपको इंपॉर्टेंस इस बात की नहीं पता चलेगी, और मैं तब तक इसका आंसर दे देता हूँ। तो आंसर मैं ये देता हूँ कि देखिए न्यूटन्स लॉ में बोला क्या गया है कि जो सेकेंड जो स्टेप था उसमें लिखा गया कि show the forces acting on the body. ठीक है, एक्टिंग ऑन द बॉडी क्या हुआ कि बॉडी पर कितना फोर्स लग रहा है इसको हम लोग को दिखाना है बी डायग्राम है, ना कि बॉडी कितना फोर्स लगा रहा है। तो बॉडी कितना फोर्स लगा रहा है इसको दिखाना नहीं है। तो इसमें मैंने गलत क्या किया है कि देखिए इसने अगर इसका मैं न्यूटन्स लॉ अगर दिखाना की कोशिश करूं कि न्यूटन्स लॉ में कौन-कौन सा FBD अगर ड्राइंग डायग्राम में कौन-कौन सा फोर्स दिखाया जाएगा, तो उस केस में इस फोर्स को हम लोग नहीं दिखाएंगे। क्यों नहीं दिखाएंगे कि this is the force acting by the body, this is the force acting by the body, by the body. ये जो फोर्स मैं आपको पहले ही बताया था कि इसने ये फोर्स लगाया था, इस पे जो बल्ली पे था खली ने ये फोर्स लगाया था, रिटर्न में इसको ये मिला था फोर्स, ये फोर्स हम लोग दिखा सकते हैं, लेकिन इस फोर्स को जो ये बॉडी खली जो खली जो है उस दूसरे पे कितना फोर्स लगा रहा है वो हम लोग को दिखाना नहीं है, वो हम लोग को दिखाना नहीं है। सिमिलर सा बात यही है कि हम लोग इस बल्ली का अगर एफ बी डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो बल्ली का एफ बी डायग्राम में इस पे कितना फोर्स लग रहा है ये हम लोग दिखा सकते हैं, जैसे कि टेन NEWTON जो भी हो, तो इस पे कितना फोर्स लग रहा है उस फोर्स को हम लोग दिखा सकते हैं कि, लेकिन ये कितना रिवर्स में फोर्स दे रहा है, मतलब एक्शन रिएक्शन फोर्स कितना दे रहा है वो हम लोग को दिखाना नहीं है। We have to show the forces acting on the body, not the forces acting by the body. समझ रही हैं बात को? तो इसी कारण से अगर आपको एक्चुअल एफ बी डायग्राम ड्रॉ करना है तो करेक्ट जो है, this is, this was incorrect actually. तो अगर आपको करेक्ट है तो हम लोग ये बोलेंगे कि ये अगर खली हो गया तो खली पे जो रिएक्शन फोर्स मिल रहा है वही हम लोग को दिखाना है। उससे कारण एक्चुअल में क्या होगा, फ्री स्पेस में खली पीछे चला जाएगा, जैसे उसको आगे धक्का मारेगा वो पीछे चला जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपको बल्ली का एफ बी डायग्राम ड्रॉ करना है तो आपको क्या करना होगा कि आप पे इसको दिखाना है forces acting on the body, इस पे कितना फोर्स लग रहा है। तो इस पे खली ने कितना लगाया था, एफ लगाया था, और रिवर्स में खली पे इसने कितना लगा दिया था, एफ लगा दिया था। तो यही फोर्स दिखाना है, दोनों फोर्स को नहीं दिखाना है हम लोग को। बात को समझिए इस बात को, ठीक है। So that's why we always have to be careful about. ये आपको शुरुआत में जो 11th क्लास के स्टूडेंट्स होते हैं खास करके ज़्यादा दिक्कत होता है, हम, मैं भी था उस टाइम, मेरे को भी यही बात दिक्कत होती थी कि हम लोग जो भी फोर्स है सारा दिखाना शुरू कर देते हैं, लेकिन आपको रियलाइज़ करना होगा कि कौन-कौन सा फोर्स बॉडी पर एक्ट हो रहा है, ना कि बॉडी कौन-कौन सा फोर्स लगा रहा है दूसरे पे, ठीक है। नहीं तो एक, एक और मैं आपको लूपहोल दिखाता हूँ कि आप ऐसे इमेजिन कीजिए कि आप किसी पत्थर को धक्का दे रहे हैं, ठीक है। तो आप पत्थर को दे रहे हैं तो पत्थर आपको धक्का दे रहा है, तो कोई किसी को मूव ही नहीं करना चाहिए।
अगर आप पत्थर पे किसी धक्का दे रहे हैं, किसी पत्थर पे आप सपोज कि धक्का दे रहे हैं और साथ ही साथ तो आपको रिवर्स में आपको पत्थर भी आप पे धक्का देगा, तो उस केस में किसी को मूव नहीं करना चाहिए। लेकिन मूव करता क्यों है? क्योंकि अगर आपको स्टोन का मोशन देखना है, अगर पत्थर का आपको मोशन देखना है, तो आपको देखना है कि उस पर फोर्स कितना लग रहा है, न कि वो रिवर्स में फोर्स कितना लगा रहा है। समझ रही बात को? तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखेंगे। यही बात आपको एच सी वर्मा में एक मिल जाएगा हॉर्स कार्ट वाले केस में, तो उसको आप जाकर पढ़ सकते हैं। चलिए, तो अब हम लोग को शुरू करना है ड्रॉ FBD. इन सारे क्वेश्चंस में है ड्रॉ FBD. इस वीडियो में हम लोग FBD ड्रॉ करना ही सीखेंगे। तो अब आपको draw FBD of rod, obviously of rod, ये सारा जो फ्लोर है या वॉल है वो स्मूथ है, रॉड का मास आपका एम है, ठीक है। मैं यहाँ हूँ, जो भी चीज़ें आप पूछ सकते हैं यहाँ पर। तो रॉड का मास है, सारा फ्लोर स्मूथ है। स्मूथ कहने का मतलब फ्रिक्शन नहीं आएगा, मैं फ्रिक्शन का बात आगे करूँगा, वो अलग चैप्टर शुरू होगा। तो स्मूथ है। तो हम लोग का तरीका क्या बोलता है कि Free Body Diagram draw करने के लिए आप पहले बॉडी को आइसोलेट कीजिए, कर दिए रॉड को अगर ये भी ड्रॉ करना है तो। अब इस पे लगने वाले फोर्सेस को लगाइए। तो कौन कौन सा फोर्स लगेगा? एक कॉन्टैक्ट फोर्स लगेगा, नॉर्मल फोर्स, ठीक है। तो नॉर्मल फोर्स कितना जगह लगेगा? दो जगह लगेगा, यहाँ पर जहाँ जहाँ कॉन्टैक्ट बना रहा है यहाँ पर और यहाँ पर वॉल से लगाएगा। तो अब देखिए नॉर्मल फोर्स यहाँ पर लगेगा, यहाँ पर किधर लगेगा? तो इस रॉड पे नॉर्मल कितना लग रहा होगा? ऊपर की तरफ लग रहा होगा। जो फ्लोर है वो रॉड को ऊपर की तरफ पुश कर रहा होगा। Normal force always acts perpendicular to the contact surface, ठीक है, तो ऊपर की तरफ पुश कर रहा होगा। इस लेफ्ट वॉल, ये जो लेफ्ट राइट का वॉल है वो इस रॉड पे कितना फोर्स लगा रहा होगा, किधर लगा रहा होगा? वो भी लगा रहा होगा लेफ्ट की तरफ, पुश कर रहा होगा उसको। हम लोग को दिखाना है forces acting on the body. तो यहाँ पर इसको चलिए एन वन नाम देते हैं, यहाँ पर एन टू नाम देते हैं। और एक आपका ग्रेविटी फोर्स लगेगा, हम लोग बीच में लगा सकते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है वो हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन बीच में ही ग्रेविटी फोर्स लगाया जाता है। एम जी लगेगा। तो ये आपका FBD हो गया, सही है। चलिए अब हम लोग का है कि draw the FBD of M one and M two. M one M two को FBD draw करना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले एम वन का ड्रॉ करते हैं। तो अगर आपको एम वन का ड्रॉ करना है तो एम वन को सबसे पहले हम लोग आइसोलेट करते हैं, एम वन को। अब इस पे लगने वाले फोर्सेस को दिखाएंगे। अभी तक हम लोगों ने कितना सारा फोर्स पढ़ा है, हम लोगों ने पढ़ा है टेंशन, अगर स्ट्रिंग हो तो टेंशन सही है, स्ट्रिंग है यहाँ पर। नॉर्मल फोर्स कॉन्टैक्ट है तो नॉर्मल लगेगा, सही है। ग्रेविटी लगेगा अगर मास है तो, तो तीनों फोर्स अभी लगेंगे। हम लोगों ने वीडियो में तीन ही दिखाया अभी तक, धीरे धीरे और भी फोर्स इंट्रोड्यूस किए जाएंगे, लेकिन अभी आपको ये तीनों फोर्स ध्यान रखना है। स्ट्रिंग है तो टेंशन, कॉन्टैक्ट है तो नॉर्मल, ग्रेविटी है जो कि हमेशा रहेगा तो एम जी।
तो एक फोर्स तो आपका एम जी हो गया हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड, दूसरा फोर्स आपका कॉन्टैक्ट फोर्स हो गया नॉर्मल, तो नॉर्मल किधर लगेगा, ऊपर, सॉरी ग्रेविटी जो है एम वन जी हम लोग इसको नाम दे सकते हैं क्योंकि मास एम वन है। तो ग्रेविटी जो हो गया आपका कितना हो गया एम वन जी। जो नॉर्मल फोर्स हो गया हमेशा पुशिंग होता है नेचर में, मैंने आपको बताया था कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, हमेशा पुश करता है बॉडी को, तो एम वन को ऊपर की तरफ पुश कर रहा होगा नॉर्मल। और एक टेंशन, तो टेंशन स्ट्रिंग के अलॉन्ग लगता है। रूल क्या है, tension acts along the string and away from the body. Away कहने का मतलब ऐसे लगेगा, सही। चलिए अगर हम लोग एम टू का बात करें तो एम टू को हम लोग अब आइसोलेट करेंगे। क्या एम टू किसके साथ कांटेक्ट में है, नहीं, तो कॉन्टैक्ट फोर्स नॉर्मल फोर्स नहीं लेगा। इस पे लेगा स्ट्रिंग है तो टेंशन और एम जी लेगा, तो टेंशन आपका along the string and away from the body, away ऊपर हो जाएगा। यहाँ अगर मैंने टी दिखाया है तो यहाँ फिर पर भी टी ही दिखाऊंगा क्योंकि अभी मैं हम लोग आइडियल केस ले रहे हैं, तो टेंशन दोनों में एक होगा, एक स्ट्रिंग में एक टेंशन, एक स्ट्रिंग में क्या होता है एक टेंशन। अब इसलिए हर चीज़ अभी आइडियल में ले रहा हूँ, तो एक स्ट्रिंग में एक टेंशन आपका। ग्रेविटी जो है ग्रेविटी नीचे लगेगा एम टू जी, तो ये आपका FBD हो गया। चलिए हम लोग का नेक्स्ट है कि एक आदमी जो है वो केज के इनसाइड खड़ा है, ठीक है, और आप देख सकते हैं केज को एक स्ट्रिंग से बांधा गया है और फिर वो आदमी के हाथ में गया है स्ट्रिंग, मतलब आदमी केज को पुल कर रहा है ताकि ये होल्ड के रखे। ये है दोनों हवा में हैंग कर रहे हैं, दोनों क्या कर रहे हैं, हवा में हैंग कर रहे हैं। आदमी अगर स्ट्रिंग को छोड़ेगा तो केज नीचे आ जाएगा। तो आपको बताना है कि draw the FBD of man, पहला में आपका आदमी का FBD ड्रॉ करना है, फिर केज ड्रॉ करना है, फिर मैन प्लस केज सिस्टम का ड्रॉ करना है। मैन प्लस क्या करेगा, सिस्टम का ड्रॉ करना है। घबराइए नहीं, सिस्टम कोई बड़ी सी चीज़ नहीं है, हम लोग देख लेंगे धीरे धीरे इसको सीख जाएंगे हम लोग भी। तो पहला हम लोग चलिए सोल्यूशन पे आते हैं हम लोग। तो फर्स्ट वीडियो में आपका जो आदमी है, इसलिए आदमी को कैसे किया जाए, ठीक है, तो आदमी अब इस पे लगने वाले फोर्सेस को दिखाइए। सबसे पहले तो ये फ्लोर पे, केज के फ्लोर पे खड़ा है, तो नॉर्मल फोर्स तो लगेगा ही, कॉन्टैक्ट फोर्स लगेगा। कॉन्टैक्ट फोर्स किधर लगेगा, ऊपर की तरफ। हम लोग कॉन्टैक्ट फोर्स किधर दिखा सकते हैं, ऊपर की तरफ दिखा सकते हैं, तो नॉर्मल फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ लगेगा नॉर्मल, ठीक है। चलिए फिर टेंशन, स्ट्रिंग है तो टेंशन लगेगा, टेंशन किधर लगेगा, tension acts always along the string and away from the body, तो ये टेंशन लगेगा, ठीक है। नॉर्मल हो गया, टेंशन हो गया। चलिए फिर अगर बात करें, एक लगेगा ग्रेविटी, ग्रेविटी लगेगा तो नीचे लगेगा, जो आदमी पे नॉर्मल रहेगा, हम नॉर्मल याद रखिए कि नॉर्मल इस कॉन पे कॉन्टैक्ट पे लगेगा और हमेशा पुशिंग इन नेचर होता है। तो आदमी को जो फ्लोर है, आदमी फ्लोर पे खड़ा है तो फ्लोर उसको ऊपर की तरफ सपोर्ट कर रहा होगा। ध्यान सुनिएगा, फ्लोर जो है आदमी को ऊपर की तरफ पुश कर रहा होगा, ठीक है। तो टेंशन ऊपर हो गया, ये हो गया, नॉर्मल ऊपर हो गया और एम जी नीचे हो गया आपका, सही है। चलिए अब हम लोग का नेक्स्ट आता है, हम लोग का केज का एफ बी डायग्राम ड्रॉ करना है। तो केज को ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग। केज में स्ट्रिंग यहाँ पर कनेक्टेड है। अब देखिए तो केज का मास कैपिटल एम है, यहाँ पर आप स्मॉल एम जी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप समझ जाइए बात को, तो उतना ही काफ़ी है। तो आपका सॉरी, तो ये आपका हो गया स्मॉल एम जी। चलिए केज की बात करते हैं। तो टेंशन जो केज पे लगेगा, टेंशन हमेशा along the string and away from the body. Tension ऊपर की तरफ हो गया, away from the body, away मतलब ऊपर अपनी तरफ खींचेगा हमेशा टेंशन। टेंशन को यही बोलता है कि हमेशा पुलिंग होता है। नॉर्मल क्या होता है, पुश करता है बॉडी को, और टेंशन पुल करता है बॉडी को, तो ऊपर की तरफ पुल करेगा। चलिए एम जी एक तो लगेगा इसका कैपिटल एम जी, फिर कांटेक्ट ये जो है केज वो आदमी के साथ कांटेक्ट कर रहा था, तो ऑब्वियसली एक नॉर्मल फोर्स भी होगा। अब सोचिए कि नॉर्मल फोर्स किधर होगा, तो याद रखिए कि आदमी को पुश करने का मतलब आदमी को ऊपर पुश करेगा केज। यहाँ पर फ्लोर है आपका, यहाँ पर फ्लोर है, तो आदमी को अगर कोई बोले कि आदमी को पुश करा है तो आदमी को पुश किधर फ्लोर करेगा, ऊपर। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि एक्शन रिएक्शन फोर्स के कारण जो फ्लोर आदमी जो है वो फ्लोर किधर पुश करेगा, नीचे। आदमी फ्लोर पे खड़ा है, मतलब केज के इनसाइड अगर खड़ा है तो इमेजिन कीजिए कि आप केज के इनसाइड खड़े हैं, आपको इमेजिन करना पड़ेगा मैं क्या बात बोल रहा हूँ। आप केज के अंदर खड़े हैं तो केज आपको तो सपोर्ट दे रहा है, ऊपर धक्का दे रहा है, लेकिन आप उसको किधर धक्का दे रहे हैं, नीचे धक्का दे रहे हैं। तो आदमी जो है नॉर्मल फोर्स नीचे की तरफ लगाएगा और ये केज पे है, केज पे नॉर्मल फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा, दोनों एक्शन रिएक्शन होंगे तो equal magnitude and opposite in direction होगा। कौन सा एक्शन होगा, कौन सा रिएक्शन, आप किसी को भी ले सकते हैं एक्शन, किसी को भी ले सकते हैं रिएक्शन। चलिए सही है। अब आपका आता है नेक्स्ट कि हम लोग का मैन प्लस केज सिस्टम का ए बी डायग्राम ड्रॉ करना है। तो चलिए हम लोग केज और आदमी को हम लोग अब मैन प्लस केज का बात करते हैं। तो अगर मैन प्लस केज का बात करेंगे हम लोग, तो देखिए टेंशन एक यहाँ पर भी लगेगा, चलिए हम लोग इसी कलर से दिखाते हैं। Tension pulling in the nature, tension ऊपर लगेगा, टेंशन आपका यहाँ भी लगेगा, पुलिंग इन द नेचर होगा। एम जी एक केज पे लगेगा, कैपिटल एम जी, एम जी आदमी पे भी लगेगा क्योंकि आदमी को एक साथ लेना है। देखिए अब सिस्टम में क्या होता है कि इंटरनल फोर्स को हम लोग FBD में नहीं दिखाते हैं, इंटरनल फोर्स को हम लोग जो है FBD में नहीं दिखाते हैं। रीज़न ये होता है कि internal forces are not responsible for the acceleration. तो यहाँ पर जो इंटरनल फोर्स है वो नॉर्मल जो है, नॉर्मल इंटरनल फोर्स हो गया। क्यों? क्योंकि अब केज और आदमी को सिस्टम नहीं, तो दोनों के बीच का फोर्स लगे, जो नॉर्मल है दोनों के बीच का फोर्स है। तो अगर आप दिखाइएगा नॉर्मल को तो नॉर्मल क्या हो जाएगा कि आदमी पे नॉर्मल ऊपर लगेगा और केज पे नॉर्मल क्या हो जाएगा, नीचे लगेगा। तो दोनों एक तरीके से इंटरनल फोर्स के कारण दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। दोनों इंटरनल फोर्स होने के कारण क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो उसको दिखाने से कोई फायदा हम लोग का है नहीं, क्योंकि नेट दोनों का इफेक्ट जीरो हो जाएगा। और एक और बात याद रखिएगा कि, ए, हम लोग यही बोल सकते हैं कि internal forces does not affect the motion of motion of system. System मतलब मैन प्लस केज, सिस्टम मतलब क्या हो गया, मैन प्लस केज का बात हम लोग बोल रहे हैं। तो मोशन को अफेक्ट नहीं करता है, इसी कारण से हम लोग इंटरनल फोर्स को दिखाते नहीं हैं। इसको मैं धीरे धीरे एग्जाम्पल के तरीके से समझाऊंगा। ये भी बहुत वास्ट चैप्टर आपका जो सिस्टम का बात मैं कर, कर रहा हूँ, तो वो अभी बहुत ही ज़्यादा वास्ट टॉपिक है, तो उस, उस पर हम लोग अभी नहीं जाते हैं। हाँ, एक बात अब मैं आपको और ही बता दूँ, इसको हम लोग ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ मैं आपको कि देखिए मान लिया जाए कि क्यों इफेक्ट नहीं करता है, इसको हम लोग एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर आ सकते हैं कि मान लिया जाए कि ये एक बस है, ठीक है, तो अगर आपको बस को चलाना है, धक्का देना है, तो सपोज कि आप बोलिए कि मैं अंदर खड़ा हूँ, अंदर से पुश कर दूंगा, तो क्या इसके कारण मूव करेगा? नहीं करेगा। अगर आप अन-, बस के अंदर से अगर आप बस को धक्का देते हैं तो बस कभी मूव नहीं करेगा, क्योंकि आप इंटरनल फोर्स को जनरेट कर रहे हैं। वहाँ पर क्या करें आप, इंटरनल फोर्स, यहाँ पर जो फोर्स लगेगा वो इंटरनल फोर्स, इंटरनल फोर्स आपका लगेगा, सो नो मूवमेंट। इससे कारण क्या होगा, नो मूवमेंट हम लोग बोल सकते हैं। लेकिन वही आपका अगर सपोज कीजिए कोई अगर धक्का देना इसको चलाना हो तो कोई बाहर से यहाँ पुश करेगा तो ये जो जनरेट करेगा क्या करेगा, एक्सटर्नल फोर्स बाहर से लगा रहा है वो एक्सटर्नल फोर्स। तो इसी को आप अभी के लिए आप इतना पे ही संतुष्ट कीजिए कि हाँ इंटरनल फोर्स जो होता है वो मूवमेंट को मतलब सिस्टम को एक्सेलरेट नहीं कर सकता है। हालांकि ये टॉपिक इतना नहीं है, इतने से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, लेकिन अभी के लिए आप इतना ऐसे सोच सकते हैं। तो हम लोग एक बात ध्यान रखें कि जब भी किसी बॉडी का एक्सेलरेशन निकालने की कोशिश करेंगे, सो एक्सेलरेशन निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि only show external forces in FBD, only show external forces. जो फोर्स दो बॉडीज के अंदर लगेंगे उसको हम लोग नहीं दिखाएं, क्योंकि वो एक तरीके से ओवरऑल सिस्टम को अफेक्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग न्यूटन्स लॉ पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।